अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझ लेते हैं उर्दू बुक का अगला चैप्टर जिसका नाम है Urdu Dramanegari aur Aagahasar। ये चैप्टर नंबर टेन है और बहुत ही इजी सिंपल है, छोटा सा है। आप लोगों को अभी ये टफ लग रहा होगा, आप लोग सोच रहे होंगे ये कैसा चैप्टर आ गया है जिसका कुछ मतलब ही नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन नहीं लेना है आप लोगों को। हर एक एक चीज़ समझ में आएगा और इस चैप्टर का मतलब भी समझ में आएगा, इसका नाम भी समझ में आएगा, ठीक है। सबसे पहले हम लोग चलते हैं इसके मुसन्निफ़ की तरफ, लेखक की तरफ, तब हम इसके बारे में समझेंगे हर एक एक चीज़। देखिए इस चैप्टर के इस मजमून, ये क्या है, एक मजमून है, याद रखना है, निबंध है। इस मजमून के जो राइटर है, मुसन्निफ़ है, वो है Lutfurrahman, ठीक है। क्या नाम है? Lutfurrahman. इनकी जो पैदाइश हुई थी, यानी कि इनका जन्म हुआ था छपरा ज़िला के बुनियारपुर कस्बा में, कब? उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को, ठीक है, जो उनका नानी हाल था, ये याद रखिएगा। उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी को कहाँ पर पैदा हुए? छपरा ज़िला के बुनियारपुर में। और वो बुनियारपुर जो है ना, उनका अपना घर नहीं था, नानी हाल था, मतलब नानी का घर था। उनका जो रियल घर था, अपना घर, वो था ये रेवेंडा ज़िला दरभंगा, ठीक है, ये याद रखेंगे। उनके वालिद का नाम, Lutfurrahman के वालिद का नाम था मौलवी अब्दुल गफूर और वालिदा का नाम था बीबी आमिना खातून, यानी कि उसके पिताजी, उनके पिताजी का नाम मौलवी अब्दुल गफूर और माँ का नाम बीबी आमिना खातून। कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़िए। मतलब ये बचपन से ही जो Lutfurrahman थे ना, वो पढ़ने में रुचि रखते थे, दिलचस्पी रखते थे और इसीलिए उन्होंने डबल एम ए और पी एच डी भी की। यहाँ तक कि एम ए के एम ए में गोल्ड मेडल भी हासिल की, एम ए में गोल्ड मेडल हासिल की। और उसके बाद तदरीसी खिदमात का आगाज़ भागलपुर यूनिवर्सिटी से हुआ, मतलब उन्होंने टीचिंग सर्विसेज का आगाज़, शुरुआत भागलपुर यूनिवर्सिटी से कर दिया, ठीक है। और और सदर शिबा उर्दू भागलपुर यूनिवर्सिटी के ओहदा पर मुलाजमत हो गए। देखिए सदर शिबा उर्दू भागलपुर, यानी कि जो भागलपुर का डिपार्टमेंट ऑफ उर्दू था, उर्दू का डिपार्टमेंट था, उसमें वो प्रेसिडेंट बन गए, ठीक है। और वहाँ पर नौकरी करना स्टार्ट किए और फिर वहाँ से सब सब दोस्त भी हो गए, रिटायरमेंट भी उनका हो गया, ठीक है। आगे देखिए, सियासत में भी वो दिलचस्पी रखते थे, पॉलिटिक्स में वो दिलचस्पी रखते थे और राष्ट्रीय जनता दल सरकार का वज़ीर भी बने थे वो। राष्ट्रीय जनता दल जो सरकार चल रही थी, राष्ट्रीय जनता पार्टी, उसके वज़ीर भी बने थे। क्या बोला जाता है वज़ीर को? मिनिस्टर बोला जाता है, ठीक है, मिनिस्टर बने थे। आगे देखिए, शायरी मजमुआ, उनका जो शायरी का किताब है वो तीन हैं जो आप लोगों के बुक में दिया है। पहला है ताज़गी बर्गनवा, दूसरा है बोसै नम और तीसरा है सनम आशना, ठीक है। उनका तनक़ीदी मजमुआ भी है। तनक़ीद किसे कहते हैं ये मैं आप लोगों को बार बार बता चुकी हूँ, बताने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी एक बार बता दे रही हूँ। जांच परख करने को क्या कहते हैं? तनक़ीदी, खरी खोटे की जांच तनक़ीद कहलाता है। और इनका तनक़ीदी जो किताब है वो दिया है आप लोगों के बुक में, नक़द निगाह, रासिख अज़ीम आबादी, ताबीर व तनक़ीद, शहर वफ़ा और नसर की शहरियात वगैरह वगैरह।
ठीक है, ये देखिए मज़ामीन नवीसी में तो इनको दिलचस्पी थी ही, मतलब ये मजमून लिखा ही करते थे, जैसे कि ये मजमून है, ये मजमून तो लिखा करते थे, उसके साथ साथ शेर व शायरी भी किया करते थे, ठीक है, उनमें भी दिलचस्पी थी इनकी। और उसके अलावा तनकीद भी लिखा करते थे और अफसाना निगार भी थे, तनकीद भी लिखा करते थे और कहानी भी लिखा करते थे। ठीक है, ये हो गई क्लियर बात Lutfurrahman के बारे में। अब हम लोग चलते हैं Urdu Dramanegari aur Aagahasar की तरफ। वीडियो का आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है, वीडियो तो आप लोगों के लिए मैं हर रोज़ अपलोड करती हूँ, एक एक चैप्टर का वीडियो उर्दू का मेरा हर रोज़ अपलोड होता है। और हाँ, बीच में अगर अपलोड नहीं हो पाया उर्दू का तो आप लोग समझ जाइएगा कि हाँ ज़रूर कोई उस इशू है, कोई समस्या आ गई है, कोई कारण है जिसकी वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाई। ठीक है, उसके लिए आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है। वैसे आप लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहते हैं, मैं देखी हूँ, जैसे ही मैं एक वीडियो अपलोड करती हूँ आप लोग अगले वीडियो के लिए डिमांड करने लगते हैं कि अगला वीडियो प्लीज़, अगला वीडियो प्लीज़। तो इस तरह का मुझे एक्साइटमेंट बहुत अच्छा लगता है और आप लोगों के इस एक्साइटमेंट को देखकर, आप लोगों के कमेंट को पढ़कर मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है कि हाँ आप लोग पढ़ने के लिए इतना जागरूक हैं, तो मुझे और बेहतर से बेहतर आप लोगों के लिए करनी चाहिए, है कि नहीं। तो उर्दू बुक का आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है, उर्दू बुक का ऑल चैप्टर मैं आप लोगों को कंप्लीट कराऊंगी, बेहतर मार्क्स आएगा आप लोगों का उर्दू में। ठीक है, इसके लिए आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है, ये सेशन कंप्लीट होगा। बस आप लोग हमें इसी तरह सपोर्ट करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए वीडियोस को, लाइक कीजिए और हाँ अपना कमेंट भी बताते रहिएगा कि जो भी मैं समझा रही हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं, और एक्साइटमेंट भी दिखाइए कि आप लोग पढ़ने के लिए कितना ज़्यादा एक्साइटेड है। उसी तरह कमेंट आना चाहिए कि आज मैं वीडियो अपलोड की तो नेक्स्ट वीडियो के लिए प्लीज़, नेक्स्ट वीडियो के लिए प्लीज़, इस तरह आना चाहिए, ताकि आप लोगों का यही एक्साइटमेंट मुझे मोटिवेट करे और मैं आप लोगों के लिए और बेहतर कर सकूं। ठीक है, तो यहाँ तक समझ में आ गया मुसन्निफ़ के बारे में, राइटर के बारे में। अब हम लोग चैप्टर की तरफ चलते हैं और चैप्टर को समझते हैं। तो लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए ज़रा चैप्टर को समझ लेते हैं। चैप्टर का नाम है Urdudramanegariauraagahasar, जो कि एक मजमून है, निबंध है। और ये किस पर निबंध लिखा गया है, तो आगा हशर पर निबंध लिखा गया है, आगा हशर पर। अब ये आगा हशर साहब कौन है, तो ये है एक ड्रामा निगार। अब बात आती है कि ड्रामा निगार किसे कहते हैं, तो देखिए Drama तो आप लोग जानते ही होंगे, हिंदी में बोला जाता है नाटक। Drama वह है जिसमें ज़िंदगी के हकीकत या फिर किस्सा कहानी को या फिर किसी भी मौजू टॉपिक को नकल के ज़रिए स्टेज पर पेश कर दिया जाए, दिखा दिया जाए, उसी को तो बोलते हैं Drama, नाटक। सौ बात की अगर एक बात करूं तो किसी भी मौजू को, टॉपिक को नकल के ज़रिए, एक्टिविटी, हरकत के ज़रिए स्टेज पर दिखा देना Drama कहलाता है, नाटक कहलाता है। और नाटक आप लोग जानते ही होंगे, देखे ही होंगे Drama, ये कौन सी बड़ी बात है। आजकल उतना Drama देखने को भी नहीं मिल रहा है और इसका मेन रीज़न है फिल्म और टीवी शोज़। जब से ये फिल्म और टीवी शोज़ आया है ना, तब से Drama का गला घोट दिया है, Drama का नामो निशान ख़त्म हो गया है नाटक का। सभी लोग अब घर पर ही रहना पसंद कर रहे हैं। सभी लोगों के पास एक एंड्रॉयड मोबाइल रह रहा है, उसमें हर एक चीज़ अवेलेबल है। हम लोगों का डिजिटल इंडिया होते जा रहा है, मोबाइल में अब क्या नहीं रह रहा है, TV shows, film, games, app, drama, हर एक एक चीज़ अवेलेबल है मोबाइल में। तो अब वो बाहर जाने के बजाय अब वो हर चीज़ मोबाइल में ही देख पा रहे हैं, घर पर ही।
तो ठीक है, लेकिन एक तरह से देखा जाए तो जो गरीब लोग थे, जो Drama और नाटक कर कर अपना रोज़गार रोजी रोटी चला रहे थे, उनके लिए ये नुकसान हो गया है, वो बेरोज़गार हो गए हैं। क्योंकि पहले लोग जाते थे देखने के लिए Drama और नाटक, अब हर चीज़ टीवी मोबाइल में आ गया है, सब लोग घर पर ही देख रहे हैं, बाहर जा ही नहीं रहे। तो वो गरीब लोग अब क्या करें, वो बेरोज़गार हो गए, उनकी रोजी रोटी नहीं चल पा रही है, ठीक है। तो एक तरह से ये नुकसान भी है। तो हम लोग आते हैं टॉपिक की तरफ। Drama तो समझ में आ गया, अब जो Drama लिखता है उसको बोलते हैं ड्रामा निगार। Drama लिखने वाले को क्या बोलते हैं? ड्रामा निगार। तो वही है हमारे Aagahasar kashmiri, इनका पूरा नाम है Aagahasar kashmiri. तो ये एक बहुत फेमस ड्रामा निगार थे, ठीक है। और Urdudramanegari, देखिए ड्रामा निगार और ड्रामा निगारी में फ़र्क होता है। जो Drama लिखता है उसको बोलते हैं ड्रामा निगार, और Drama जब लिखा जाता है उसको बोला जाता है dramanegari, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को फ़र्क जानना ज़रूरी है। Drama लिखने को बोलते हैं dramanegari, लेकिन जो इंसान लिखता है उस इंसान को बोलते हैं ड्रामा निगार। तो आगा हशर एक बहुत ही फेमस ड्रामा निगार थे और इन्हीं के बारे में डिस्कस किए हैं हमारे लुत्फुर्रहमान साहब। इन्होंने आगा हशर के बारे में बहुत लंबा चौड़ा इस चैप्टर में बातें की हैं। आगा हशर को Urdudramanegari में उर्दू का शेक्सपियर माना जाता था, शेक्सपियर। अब कुछ लोग हैं जो आगा हशर को क्या करते थे, शेक्सपियर मानते थे, बहुत उनका आ, क्या करते, पक्ष में थे, समर्थन किया करते थे। कुछ लोग इनका क्या करते थे, आ, इनका विरोध करते, कुछ ही लोग थे। अब ऐसा प्रकृति का रूल नहीं, प्रकृति का रूल नहीं बोलेंगे, मतलब ऐसा देखा जाता है कि अगर कोई इंसान कामयाब होता है, सक्सेस होता है, तो उसके मतलब पक्ष में तो बहुत सारे लोग होते हैं, लेकिन विपक्ष में विरोध करने वाले, जलने वाले बहुत कम ही लोग होते हैं और वो बहुत ज़्यादा देख कर जलते हैं। उसी तरह हमारे आगा हशर के साथ हुआ था। इनके पक्ष में तो बहुत सारे लोग हैं, थे और उन्हें उर्दू का शेक्सपियर माने थे, लेकिन आगा हशर के कुछ जलने वाले दुश्मन टाइप के थे जो इनको शेक्सपियर नहीं मानते थे। वो बोलते थे कि इसी तरह लिखा जाता है उर्दू ड्रामा निगार, उर्दू Drama लिखना नहीं, उसको समझना भी पड़ता है, है कि नहीं, इसे और बेहतर लिखा जा सकता था। कुछ जलने वाले ईर्ष्यालु टाइप के होते हैं जो आगा हशर से क्या करते थे, ईर्ष्या करते थे, जलते थे, ठीक है। फिर भी इनको कामयाब होना ही था, तो इनका एक यूनिक स्टाइल था, तो कामयाब होंगे ही। आगा हशर जो है ना, dramanegari, Drama लिखना स्टार्ट किया उन्नीस सौ एक ईस्वी में। आगाज़ कब हुआ? उन्नीस सौ एक ईस्वी में, और उसी वक्त सर सैयद की तहरीक चल रही थी। अब ये सर सैयद अहमद खां कौन है, इनकी तहरीक क्या है, मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, शायद सिक्स सेवन चैप्टर में आप लोगों को पढ़ा बताई हूँ आप लोगों को, सेवन चैप्टर में देख लीजिएगा आप लोग, सर सैयद अहमद खां के बारे में बताई हूँ। और उनकी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी वाला तहरीक था, जिसमें वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनाए थे और उसमें सभी लोगों को मोटिवेट कर रहे थे तालीम तरबियत के लिए। और इन्हीं की वजह से एक तरह से देखा जाए तो हम लोग उर्दू बोलना और लिखना सीखे सर सैयद अहमद खां की वजह से ही, ठीक है। तो उस वक्त सर सैयद की तहरीक चल रही थी और dramanegari हमारे Aagahasar kashmiri स्टार्ट किए थे उन्नीस सौ एक ईस्वी में। लेकिन इनके स्टार्ट करने से पहले क्या होता था, लखनऊ जो क्या बोला था, अवामी स्टेज था, वहाँ का शाही स्टेज बहुत ज़्यादा फेमस था। वहाँ पर सभी लोग क्या करते थे, Drama देखने जाते थे। वहाँ पर परी और शहज़ादों वगैरह वगैरह की ए, मतलब कहानियाँ किस्सा Drama के ज़रिए दिखाया जाता था। तो उस वक्त बहुत फेमस था। लेकिन आगाहशर उन्नीस सौ एक ईस्वी से स्टार्ट किए लिखना और इनका फेमस होने लगा। इनके अलावा, आगाहशर के अलावा और भी कुछ राइटर थे, ड्रामा निगार थे जो लिखा करते थे। एक मिनट, उनका नाम मैं बता दे रही हूँ। आगाहशर के अलावा कुछ और भी थे जिनका नाम इसमें दिया है। हाँ, बेताब देहलवी और एहसन लखनवी, ये दो ऐसे राइटर थे, ड्रामा निगार थे जो फेमस थे। लेकिन जितना आगाहशर फेमस थे ना, पॉपुलर थे, उतना ये लोग फेमस नहीं थे। तो आगाहशर का अपना एक यूनिक स्टाइल था जिसकी वजह से ये पॉपुलर हो गए, ठीक है। इनकी कुछ Drama भी है जो इन्होंने लिखा है, असीर हिर्स, शहीद नाज, मारे आस्तीन, सैद होश, ख्वाब हस्ती, यहूदी की लड़की, रुस्तम व सैराब और सिल्वर किंग वगैरह वगैरह। बहुत सारे इन्होंने Drama लिखा और इनका एक यूनिक स्टाइल था लिखने का जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा फेमस हो गए, पॉपुलर हो गए। इसमें जो सबसे ज़्यादा Drama फेमस हुआ था ना, वो हुआ था रुस्तम व सैराब और सिल्वर किंग। ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट क्या है, बहुत ज़्यादा फेमस है, पॉपुलर है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये हो गया आगाहशर के बारे में। अब हम लोग चलते हैं ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर की तरफ और समझ लेते हैं। क्वेश्चन आंसर चैप्टर नंबर टेन का। हाँ, मुख्तसर तरीन सवालात से आप लोगों का स्टार्ट होता है यहाँ से। सबसे पहला सवाल है, लुत्फुर्रहमान की पैदाइश कब और कहाँ हुई? मतलब लुत्फुर्रहमान कब और कहाँ पैदा हुए? तो अभी तो मैं बोर्ड मिटा दी हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, मैं बता दे रही हूँ आप लोगों को, बताते बताते मुझे याद हो गया है। लुत्फुर्रहमान की पैदाइश छपरा ज़िला के बुनियादपुर में कितना ईस्वी में हुआ था? ये ईस्वी आप लोग अठारह सौ कितना हुआ था, उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में, ठीक है। आप लोग पीछे कर कर देख लीजिएगा लुत्फुर्रहमान की पैदाइश कब और कहाँ हुई थी। दूसरा सवाल है, लुत्फुर्रहमान किस पार्टी के वज़ीर और एमएलए रहे? तो ये भी मैं बता चुकी हूँ। लुत्फुर्रहमान क्या थे, सियासत पॉलिटिक्स में दिलचस्पी रखते थे और वो राष्ट्रीय जनता दल पार्टी के क्या थे, वज़ीर भी बने थे। क्या बने थे, मिनिस्टर बने थे, ठीक है। आगे देखिए, तीसरा सवाल है, लुत्फुर्रहमान की किसी दो किताब का नाम बताना है। लुत्फुर्रहमान का दो किताब कोई भी बता देना है, आप शायरी मजमुआ बताइए फिर तनकीदी मजमुआ लिखवाई थी ना लुत्फुर्रहमान का शायरी किताब और तनकीदी किताब, उसमें से दो ठो कोई बता देना है, आप अपने मन से कोई कोई भी दो दे, दे दे रहे हैं, ठीक है। आगे देखिए, चार नंबर सवाल है, आगाहशर के किसी एक Drama का नाम लिखिए। आगाहशर जो है कश्मीरी, इनका कोई एक Drama का नाम लिखिए। आप लोगों के पास इतना सारा ऑप्शन है, इसमें से कोई भी एक Drama लिख देना है। रुस्तम और सहराब लिख दीजिएगा, बहुत अच्छा है, नाम भी बहुत अच्छा लग रहा है। पाँच नंबर सवाल है, Drama की तकमील का लाजमी आंसर क्या है? मतलब Drama को दिखाने का जो लाजमी आंसर है, इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्या ख़ास बात होती है, तो वो होती है आप लोगों का स्टेज। एक बात यहाँ पर आप लोगों को जानना ज़रूरी है, मैं आप लोगों को बता दूँ, जो आप लोगों का Drama होता है ना, उसमें तीन खास बात होती है, तीन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। सबसे पहला चीज़ स्टेज। Drama और स्टेज ये एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, क्योंकि Drama तभी होगा जब स्टेज रहेगा। अब स्टेज ना रहे, ज़मीन या फिर मकान रहे जहाँ पर क्या किया जा सके, Drama दिखाया जाता है, नाटक दिखाया जा सके। तो Drama के लिए सबसे पहली खास बात, इंपॉर्टेंट चीज़ स्टेज होती है। दूसरी चीज़ होती है किस्सा या फिर वाक्य, मतलब कोई भी टॉपिक तो होना चाहिए, किस्सा और कहानी तो होनी चाहिए जिस पर आप Drama कर सके, नाटक कर सके। अगर किस्सा और कहानी ही नहीं रहेगा, कोई टॉपिक ही नहीं रहेगा, तो आप क्या खाक Drama करेंगे? तो ये इम्पोर्टेंट होता है, कोई भी मौजू होना चाहिए, टॉपिक होना चाहिए जिस पर आप Drama क्रिएट कर सके, नाटक कर सके। और तीसरी चीज़ होती है आप लोगों का किरदार, कैरेक्टर। अगर कैरेक्टर किरदार ही नहीं रहेगा तो रोल कैसे प्ले होगा, Drama कैसे स्टार्ट होगा, कैसे Drama नाटक किया जाएगा। तो ये तीनों चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। आगे चलिए अगला सवाल देखते हैं। ये तो Drama की तकमील का लाजमी आंसर क्या है, ये आप लोगों का स्टेज है। कैसे लिखेंगे, Drama की तकमील का लाजमी आंसर स्टेज है। अब आगे आती है मुख्तसर सवालात। पहला सवाल है Lutfurrahman की ज़िंदगी के बारे में पांच जुमले लिखना है। तो Lutfurrahman की ज़िंदगी के बारे में आप लोग पांच जुमले लिख लीजिएगा। मैं शुरू में ही Lutfurrahman के बारे में बताई हूँ, पीछे कर कर देख लीजिएगा और उसमें से मेन मेन पॉइंट को लिख लीजिएगा। पाँच ही सेंटेंस में लिखना है। दूसरा सवाल है मजमून निगारी की मुख्तसर तारीफ़ लिखना है। मजमून निगारी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, मजमून मतलब ऐसे निबंध और निगारी मतलब लिखना, मतलब निबंध लिखना, ऐसे राइटिंग की तारीफ़ करना है। ऐसे राइटिंग किसे कहते हैं, मजमून निगारी किसे कहते हैं, यही बताना है। पांच जुमले में बता दीजिएगा, पांच सेंटेंस में हो जाएगा क्लियर बात। तीसरा सवाल है तनकीद के बारे में पांच जुमले लिखना है। तनकीद के बारे में भी आप लोगों को बता चुकी हूँ बार बार, खरे खोटे की पहचान करना तनकीद कहलाता है। अगर कोई भी मुसन्निफ़ कोई भी सिन्फ़ लिख रहा है, चाहे वो शेर लिखे, मजमून लिखे, किस्सा कहानी लिखे, अगर उसमें देखना कि क्या सही है क्या गलत है, उसमें पहचान करना, उसी को तो बोलते हैं तनकीद, ठीक है। चौथा सवाल है Drama की मुख्तसर तारीफ़ लिखिए। Drama के बारे में लिखना है कि Drama किसे कहते हैं, तो मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, ऐसे लिखिएगा, Drama वह सिन्फ़ है जिसमें किसी भी मौजू को नकल के ज़रिए स्टेज पर पेश किया जाता है, उसको बोलते हैं हम लोग Drama. हो गया। पाँच नंबर सवाल है Aagahasar kashmiri की Dramanegari पर पांच जुमले लिखिए। Aagahasar kashmiri है, इनकी Dramanegari, ये Drama कैसे लिखा करते थे, ये फेमस क्यों हो गए, ये आप लोगों को लिख देना है पाँच ही जुमले में, पाँच सेंटेंस में हो गया। अब आती है तवील सवालात की, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की, लंबा लंबा आंसर वाला। पहला सवाल है Lutfurrahman की तनकीद निगारी पर एक मजमून लिखना है। इन्हीं की तनकीद, Lutfurrahman की तनकीद निगारी पर आप लोगों को मजमून लिखना है, निबंध लिखना है, वो कैसे तनकीद को लिखा करते थे।
तनकीद बता चुकी हूँ, इसमें बताने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा सवाल है, Aagahasar kashmiri की Dramanegari पर रोशनी डालिए। Aagahasar kashmiri वो कैसे Drama लिखा करते थे, वो क्यों फेमस हो गए, अब इसमें आप लोगों को लंबा चौड़ा लिखना है, तवील सवालात है। तो तीसरा सवाल है, उर्दू में तनकीद की तनकीद के आगाज़ व इर्तिक़ाए पर रोशनी डालिए। मतलब उर्दू में जो तनकीद है, क्रिटिसिज्म है, उसका आगाज़ कैसे हुआ, शुरुआत कैसे हुई, उसका विकास कैसा हुआ, कैसे हुआ, आप लोगों को बताना है। आप लोग लंबा चौड़ा कर कर लिख लेंगे। तनकीद के बारे में पहले तारीफ़ व तौसीफ़ बयान करेंगे, फिर उसके बारे में लिखना स्टार्ट करेंगे। नहीं आ रहा है लिखने, कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन आंसर का वीडियो मैं आप लोगों को अपलोड करूँगी, पहले आप लोगों को कंटेंट तो बढ़ा दूँ, ठीक है। चार और चार नंबर और लास्ट सवाल है, इस्म की तारीफ़ कीजिए और इसके अक़साम बयान कीजिए। इस्म, इस्म किसे कहते हैं, ये उर्दू ग्रामर का टॉपिक है जो कि उर्दू ग्रामर में ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, उर्दू ग्रामर के प्लेलिस्ट से वो सेव है, उसी में मैं बताई हूँ कि इस्म किसे कहते हैं। इस्म का मतलब होता है नाउन, संज्ञा। और इस्म क्या है, कितने प्रकार के होते हैं, बनावट के लिहाज से इस्म कितने प्रकार के होते हैं, मानी के लिहाज से, ठीक है, और यूज़ के इस्तेमाल के लिहाज से कितने प्रकार के होते हैं, मैं बता चुकी हूँ। तो आप लोग वहाँ से जाकर इस्म को समझ जाइए, फिर आप लोग चार नंबर का आंसर खुद से भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का टेन नंबर, दस नंबर चैप्टर कंप्लीट, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर इलेवन को स्टार्ट करेंगे और उसको भी बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट कर देंगे। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी आप तक सबसे पहले पहुँचेगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।